श्री नरेंच सिंग तोमर मैं मैं नरेंच सिंग तोमर इश्वर की सफ़र लेता हूँ कि मैं विदी द्वारा इस्थापिर भारत के समिधान के प्रति सची स्रद्धा और निष्टा रखोंगा मैं भारत की प्रहुता और अखंडता अक्षुण रखोंगा मैं संग के मंतरी के रूप में अपने कर्तब्यों का स्रद्धा पूर्वत और सुद अंदकरण से निर्वन करूँगा तथा मैं भाय या पक्षपाद अनुराग या दुएस्थ के विना सबी प्रकार के लोगों के प्रति संभिधान और विदी के अनुसार नयाए करूँगा मैं मैं नरेंच सिंग तोमर इश्वर की सफ़त लेता हूँ कि जो विस्थ संग के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाया जाएगा अथवा मुझे ग्याद होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने कर्तब्यों के सम्यक निर्भन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो मैं प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रोप से संसुदित या प्रगड नहीं करूँगा राजेश आप तो मद्यप्रदेश की राजनीती को बड़ी बारीकी से ट्रक करते हैं ग्रामीन विकास मंतराले का प्रभार था नरेंदर सिंग्त उमर के पास पिछली सरकार में और ग्रामीन विकास एक एहम बिंदू है ग्रामीन अलाकों से गरीबों से जो हाशिये पर पड़े लोगों के जो वोट मिले हैं मोदी सरकार को उसी के चलते प्रचंड बहुमत मिला है लेकि नरेंद सिंग्त उमर की एक खास बात है कि बगएर विवादों में आए जो काम उनको सुपा जाता है वो काम बड़ी संपूर्णता के साथ करते हैं